दोस्तों, welcome to study with Neelam. I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज के दिन की शुरुआत करेंगे हम कर्नाटक और महाराष्ट्र सरकारों के बीच में जो बेलगांव सीमा विवाद है इसको लेकर, और ये हाल ही में सुर्खी में क्यों बना हुआ है ये भी जानने की कोशिश करेंगे। इसके साथ ही जो हमारे राज्य पुनर्गठन आयोग है वो भाषा के आधार पर भारत में राज्यों का गठन और क्या है बेलगांव सीमा विवाद और क्यों बना हुआ है ये 1956 के राज्य पुनर्गठन आयोग के बाद आज भी, और ये भी जानेंगे कि भारत के किन-किन राज्यों के मध्य किन-किन क्षेत्रों को लेकर आज भी सीमा विवाद है, उसके बाद भी पूरा भारत आज भी एक साथ रहता है बिना किसी शिकवे और शिकायत के। चलिए तो जानते हैं इन सभी प्रश्नों के उत्तर अगले कुछ मिनटों में। कर्नाटक और महाराष्ट्र के बीच बेलगांव सीमा विवाद है, इसलिए ये विषय चर्चा का बना हुआ है। तो देखते हैं पहले कहाँ है ये सीमा क्षेत्र बेलगांव और क्यों बना हुआ है ये विवाद का विषय। यहाँ आप महाराष्ट्र जो रेड कलर में देख रहे हैं, आपके लिए ड्रॉ किया गया बेलगावी, ये यहाँ पर सीमा आपको दिख रही है किसकी, महाराष्ट्र की, और ये है यहाँ आपकी सीमा कर्नाटक राज्य की। तो जो कर्नाटक और महाराष्ट्र राज्य हैं इन दोनों के बीच में ये पड़ता है, आप क्षेत्र देख रहे हैं बेलगावी। अब ऑब्वियसली आप लोगों ने अगर राज्य पुनर्गठन आयोग पढ़ा होगा, थोड़े बहुत आपने अगर जो हमारी राज्य व्यवस्था है पॉलिटी वो पढ़ी होगी, तो वहाँ पर आपने राज्य पुनर्गठन आयोग का भी विषय पढ़ा होगा, जिसमें भारत में जो राज्यों का गठन हुआ है वो किस आधार पर हुआ है, भाषा के आधार पर। तो ये हो गया मराठी भाषी क्षेत्र, ये हो गया कन्नड़ भाषी क्षेत्र। अब यहाँ पर जो ये बीच का क्षेत्र है, ऑब्वियसली इसके यहाँ दक्षिण के जो जिले होंगे बेलगावी क्षेत्र के, वो क्या होंगे, कन्नड़ भाषी। और अगर इसके उत्तर की बात की जाए तो वो किस भाषा के होंगे, महाराष्ट्र भाषी। ठीक है, तो इस वजह से इन दोनों क्षेत्रों के बीच में ये विवाद है। महाराष्ट्र चाहता है कि जो बेलगावी क्षेत्र राज्य पुनर्गठन आयोग के समय महाराष्ट्र में नहीं मिलाया गया था, उसे अब महाराष्ट्र में पूरा का पूरा बेलगावी क्षेत्र मिलाया जाए। कर्नाटक जो है वो चाहता है कि बेलगावी क्षेत्र जो है वो कर्नाटक राज्य के पास रहे। इस प्रकार ये दोनों ही राज्य इस क्षेत्र को लेकर विवाद की स्थिति इन दोनों के मध्य आज भी बनी हुई है। तो देख लेते हैं जो हमारे ये राज्य हैं, 1947 में जब बॉम्बे और मैसूर अलग-अलग राज्य के रूप में एकीकृत हुए, यहाँ पर जो हम बात करेंगे किसकी, ये वाला क्षेत्र जो ये महाराष्ट्र आप आज देख रहे हैं, ये पहले था बॉम्बे प्रेसिडेंसी, और ये जो कर्नाटक आप आज देख रहे हैं ये था उस समय मैसूर प्रेसिडेंसी। ओके, तो ये बॉम्बे प्रेसिडेंसी और मैसूर प्रेसिडेंसी ये दोनों अलग-अलग थे, और इन दोनों के बाद में जब भाषा के आधार पर इनका गठन हुआ तब इन्हें अपने-अपने वर्तमान राज्यों के नाम मिले, महाराष्ट्र और कर्नाटका।
अलग-अलग राज्यों के रूप में एकीकृत होकर रहने लगे। भारत में भाषाई आधार पर राज्यों के पुनर्गठन या गठन की मांग होने लगी और इसी आधार पर आंध्र प्रदेश देश का पहला भाषाई आधार पर गठित राज्य बना। तो यहाँ हम देख लेते हैं आंध्र प्रदेश के बारे में, यहाँ पर बात आई है, ये पहला भाषाई आधार पर गठित राज्य बना। तो देखिए क्या हुआ था, जब हमारा देश आज़ाद हुआ 1947 में, तो बड़े स्तर पर हमारे जो राज्य हैं इनमें मांग होने लगी कि भाषा के आधार पर राज्यों का गठन किया जाए। तो जो राजेंद्र प्रसाद थे उन्होंने, एक पूर्व जस्टिस थे एस के धर, ओके नाम याद रखिएगा, एस के धर, इनकी अध्यक्षता में धर आयोग का गठन किया। इस आयोग को काम दिया गया था क्या भारत में राज्यों का जो गठन है वो भाषा के आधार पर किया जाना चाहिए। तो भाई एस के धर जो आयोग था इसने मना कर दिया, इसने बोला नहीं, प्रशासनिक सुविधा जो है उसी के आधार पर राज्यों का गठन होना चाहिए। तो धर आयोग की सिफारिश क्या थी, राज्यों का गठन प्रशासनिक आधार पर हो, भाषाई आधार पर राज्यों के गठन को नामंजूर कर दिया गया। इसके बाद विवाद बना रहा और जो धर आयोग के निर्णयों की परीक्षा करने के लिए कांग्रेस कार्य समिति ने क्या किया, कांग्रेस कार्य समिति के द्वारा अपने जयपुर अधिवेशन में जवाहरलाल नेहरू, सरदार वल्लभ भाई पटेल और पट्टाभी सीतारमैया, जिसमें एक थे हमारे देश के पहले प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू, पहले गृह मंत्री वल्लभ भाई पटेल और मध्य प्रदेश के पहले राज्यपाल पट्टाभी सीतारमैया की अध्यक्षता में एक समिति का गठन किया गया। इस समिति को किस नाम से जाना जाता है? जवाहरलाल नेहरू, पट्टा वल्लभ भाई पटेल और पट्टाभी सीतारमैया, जे बी पी समिति। इस समिति ने भी यह सिफारिश की कि देश में राज्यों का गठन भाषाई आधार पर नहीं किया जाना चाहिए और इसने भी भाषाई आधार पर राज्यों के गठन को नकार दिया। अब क्या हुआ, इस समिति की रिपोर्ट के बाद जो मद्रास राज्य के तेलुगु भाषी क्षेत्र थे उसमें एक नाम उभर कर आता है, पोट्टी श्री रामल्लू। जो पोट्टी श्री रामल्लू थे ये तेलुगु भाषियों के नेता बन के उभरे और इन्होंने एक आंदोलन प्रारंभ कर दिया कि तेलुगु भाषी लोगों के लिए अलग राज्य आंध्र प्रदेश का गठन होना चाहिए। इन्होंने अट्ठावन दिनों तक एक आमरण अनशन किया और उसमें इनकी मृत्यु हो जाती है। इनकी मृत्यु के बाद प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू के द्वारा तेलुगु भाषियों के लिए एक पृथक राज्य आंध्र प्रदेश के गठन की घोषणा कर दी जाती है और इस तरह हमारे सामने हमारे देश के पहले भाषाई आधार पर गठित राज्य आंध्र प्रदेश 1 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन को आता है सामने। ओके, तो ये बन गया हमारे देश में भाषाई आधार पर गठित होने वाला पहला राज्य कौन? आंध्र प्रदेश। यह राज्य स्वतंत्र भारत में भाषा के आधार पर गठित होने वाला पहला भारतीय राज्य बन गया। उस समय आंध्र प्रदेश की कैपिटल क्या थी भाई? तो आंध्र प्रदेश की कैपिटल थी कुरनूल। क्या थी कैपिटल? कुरनूल। अब इसके बाद राज्य पुनर्गठन आयोग का गठन किया गया। इस राज्य पुनर्गठन आयोग के जो प्रेसिडेंट या अध्यक्ष थे वो कौन थे? डॉक्टर फजल अली थे। याद रखिएगा, नाम बहुत बार एग्जाम में आता है। फजल अली ने इसकी अध्यक्षता की और इनके साथ दो सदस्य थे, एक थे हृदयनाथ कुंजरू और एक थे के एम पणिक्कर। ओके, तो ये तीनों ही नाम आप याद रखना है, हृदयनाथ कुंजरू और के एम पणिक्कर इस आयोग के सदस्य थे और अध्यक्ष कौन थे? फजल अली। इस आयोग का गठन कब हुआ? राज्य पुनर्गठन आयोग जिसे फजल अली आयोग कहा जाता है, 1953 में। उन्नीस सौ तिरपन में आंध्र प्रदेश के गठन के बाद इस राज्य पुनर्गठन आयोग का गठन किया गया। इसने जुलाई 1956 में अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की। कब की? तीन वर्षों के बाद, जुलाई 1956 में। और इसने सिफारिश की कितने राज्य और कितने केंद्र शासित प्रदेश की? इसने सिफारिश की कि चौदह राज्य, चौदह स्टेट और छह यूनियन टेरिटरी बनना चाहिए। उसके बाद उन्नीस सौ सत्तावन में इसी आयोग की सिफारिश पर हमारे देश में राज्यों का पुनर्गठन भाषाई आधार पर किया गया। आई होप आपको ये पूरी कहानी अब समझ में आ गई होगी। ओके, तो जब राज्य पुनर्गठन आयोग जिसे फजल अली आयोग की अध्यक्षता में बट्टा बनाया गया था, जिसने महाराष्ट्र और कर्नाटक में जो बेलगावी क्षेत्र था, इसे उस समय टेक्निकली इस आयोग से जो सीमाओं का इसने प्रबंधन किया, तो ये गलती हो गई कि जो मराठी भाषी यहाँ के गांव थे उन्हें कन्नड़ भाषी क्षेत्र में रखा। तो ये जो मराठी भाषी गांव थे इनकी आज भी मांग यही है कि ये कर्नाटक राज्य में शामिल, सॉरी मराठी राज्य में शामिल होना चाहते हैं, मतलब महाराष्ट्र में। ठीक है, उन्नीस सौ सत्तावन में राज्य पुनर्गठन अधिनियम 1956 के तहत भारत में राज्यों का गठन भाषाई आधार पर किया जाना प्रस्तावित किया गया। इन्हीं भाषाई आधार पर गठित राज्यों में से एक राज्य कन्नड़ भाषा के आधार पर कर्नाटक राज्य बना। मैसूर राज्य कन्नड़ भाषी बहुल था, यह उन्नीस सौ तिरपन में कर्नाटक कहलाया। ओके, 1973 में बना था कर्नाटक, कौन? मैसूर। बॉम्बे राज्य मराठी और गुजराती भाषी लोगों का था, इसलिए महाराष्ट्र से कौन से दो राज्य बन गए? एक बन गया महाराष्ट्र, दूसरा बन गया गुजरात। गुजरात गुजरातियों का, महाराष्ट्र मराठियों का। तो ये जो क्षेत्र था यहाँ पर जो रेड रंग कलर में आपको दिख रहा है, तो इसमें जो यहाँ के कुछ गांव थे, ठीक है, जो मराठी भाषी थे, उन्हें भी कहाँ रखा गया? उन्हें भी रखा गया कर्नाटक में। तो ये विवाद का विषय बना हुआ है। बाद में इससे गुजराती भाषा के लिए गुजरात और मराठी भाषा के लिए महाराष्ट्र राज्यों का गठन किया, ये बता चुकी हूँ। अब देखिए यहाँ पर क्या हो रहा है ना, महाराष्ट्र सरकार चाहती है कि पूरा का पूरा बेलगावी क्षेत्र कर्नाटक में, कर्नाटक सरकार चाहती है कि ये कर्नाटक में बना रहे। दोनों राज्यों में ये विवाद है। बेलगावी क्षेत्र में मराठी भाषी लोग रहते हैं, लेकिन क्षेत्रीय आधार पर इसे कर्नाटक राज्य में रखा गया। अब आप लोग और हम लोग भी ये चीज़ जानते हैं कि जो मराठी भाषी लोग हैं उन्हें कहाँ जाना चाहिए? कर महाराष्ट्र क्षेत्र में। कन्नड़ भाषियों को कहाँ रहना चाहिए? कर्नाटक में। तो आप लोग समझ में आ रहा होगा इतना छोटा सा नॉर्मल सा विवाद है, फिर ये सुलझ क्यों नहीं रहा है। तो देखिए बेलगावी क्षेत्र के लोगों की मांग मराठी भाषी राज्य महाराष्ट्र में शामिल होने की, लेकिन 1956 में केंद्र सरकार के द्वारा इसे कर्नाटक का हिस्सा बना दिया गया। इसलिए यह क्षेत्र कर्नाटक और महाराष्ट्र में वर्तमान में भी विवाद का विषय बना हुआ है। फिर क्या हुआ, इस मुद्दे को सुलझाने के लिए केंद्र सरकार के द्वारा उन्नीस में एक समिति का गठन किया गया। इस समिति का नाम आप याद रखेंगे, चर्चा में बना हुआ है, एग्जाम में पूछा जा चुका है, महाजन समिति। इस समिति के द्वारा महाराष्ट्र और कर्नाटक में विवाद का विषय रहे बेलगावी क्षेत्र के लिए यह सिफारिश की गई कि 1966 में इस समिति ने पूरी जांच की महाराष्ट्र और कर्नाटक के बीच में स्थित इस बेलगावी क्षेत्र की, और यहाँ इसने पाया कि कुछ ऐसे गांव हैं इस क्षेत्र में, बेलगावी गांव में, जो मराठी भाषी बोलते हैं तो उन्हें महाराष्ट्र को दे दिया जाना चाहिए। लेकिन महाराष्ट्र किस जिद पर अड़ा है? महाराष्ट्र इस जिद पर अड़ा है कि ये पूरा का पूरा बेलगावी क्षेत्र चाहता है, ना कि इसके कुछ गांव। और कर्नाटक पूरे के पूरे बेलगावी क्षेत्र को अपने अंतर्गत रखना चाहता है, ना कि इस कुछ गांवों के। मतलब मुद्दा वही बना हुआ है। ओके, फिर ये मुद्दा जाता है कहाँ पर, परंतु महाराष्ट्र की तरफ से इस सिफारिश को नहीं माना गया और कर्नाटक तो बेलगांव को कर्नाटक राज्य में ही रखना चाहता है। महाजन समिति की सिफारिश के बाद यह मुद्दा कहाँ पहुंच जाता है, सुप्रीम कोर्ट में। और स्थिति ये है कि वर्तमान में भी ये मुद्दा सुप्रीम कोर्ट में अटका पड़ा हुआ है। 2006 में ये मुद्दा सुप्रीम कोर्ट के पास गया और सुप्रीम कोर्ट आज तक इस पर कोई फैसला नहीं कर पाया है कि बेलगावी क्षेत्र महाराष्ट्र में जाएगा या कर्नाटक में जाएगा। अब वर्तमान में इसकी चर्चा क्यों हो रही है, तो भाई क्या हुआ, जो बेलगावी क्षेत्र है इसमें बेंगलुरु में जो छत्रपति महाज, महाराज शिवाजी की जो प्रतिमा है, इसके साथ कुछ छेड़खानी कर दी गई कुछ शरारती तत्वों ने, जो क्या चाहते हैं, जिन्हें शांति पसंद नहीं है, उपद्रव पसंद है, तो उन लोगों ने इस प्रतिमा के साथ छेड़छाड़ की, इस वजह से विवाद खड़ा हो गया। ठीक है, विरोध प्रदर्शन हुआ, लोग भड़क उठे। तो बेलगांव प्रशासन के द्वारा हंगामे को शांत करने के लिए इस क्षेत्र में धारा 144 लगानी पड़ी। इसलिए बेलगांव क्षेत्र का विवाद वापस से उठ खड़ा हुआ इन दोनों राज्यों के बीच में। तो ये आप तस्वीर देख रहे हैं, इस प्रतिमा के साथ छेड़खानी हुई थी तो यहाँ पूरे की पूरी भीड़ जमा हो गई। ठीक है, पूरा विवाद खड़ा हो गया। फिर सर, क्या करना पड़ा प्रशासन को, धारा 144 लगानी पड़ी। अब देखिए ये मुद्दा आपको समझ में आ गया होगा। अब हम यहाँ समझने की कोशिश करते हैं, यहाँ आपको मैं दिखा देती हूँ कि भारत के किन किन राज्यों के बीच में आज भी सीमा विवाद चल रहे हैं। तो यहाँ आप देखेंगे लद्दाख और हिमाचल प्रदेश के बीच में सीमा विवाद है, हरियाणा और हिमाचल प्रदेश के मध्य सीमा विवाद है, फिर कर्नाटक और महाराष्ट्र का हम देख चुके हैं, इसके साथ ही असम का और नागालैंड का विवाद है, असम और अरुणाचल प्रदेश का विवाद है, असम और मिजोरम का विवाद है, असम और मेघालय राज्यों का विवाद है। मतलब असम का चार चार राज्यों के साथ विवाद चल रहा है, क्योंकि असम ऐसा राज्य है जिसकी सीमा पूरे सातों जो सेवन सिस्टर्स कहा जाता है उनसे इसकी सीमा टच करती है नॉर्थ ईस्ट के। यहाँ आप देखेंगे तो यहाँ देखेंगे उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश के बीच भी विवाद है, बिहार और यूपी के बीच विवाद है, यहाँ गुजरात और राजस्थान के बीच में भी विवाद है, कर्नाटक और महाराष्ट्र का विवाद है।
कर्नाटक और केरल का भी विवाद है यहाँ पर, ठीक है। फिर ये आंध्र प्रदेश और ओडिशा के मध्य विवाद है, ओडिशा का और छत्तीसगढ़ का विवाद है, ओडिशा और झारखंड का विवाद है, ओडिशा और वेस्ट बंगाल का, मतलब ओडिशा का साथ तो अपने सारे पड़ोसियों के साथ विवाद चल ही रहा है, ठीक है। फिर असम का विवाद है, नागालैंड के साथ विवाद है, ठीक है, असम का अरुणाचल प्रदेश के साथ, मिजोरम के साथ, तो ये सभी विवाद वर्तमान में भी हमारे देश में चल रहे हैं। तो आपको ऐसा लगेगा कि पूरे राज्यों के बीच ही विवाद है, हाँ है, लेकिन फिर भी जैसे एक घर होता है, यहाँ सबके बीच में लड़ाई होती रहती है, लेकिन फिर भी पूरा परिवार एक परिवार के नाम से जाना जाता है, वैसा ही हमारा देश भारत भी है। हम लड़ते हैं लेकिन फिर भी यूनिटी के साथ रहते हैं, यही हमारे इंडिया की पहचान है। ओके फ्रेंड्स, आई होप आपको लेक्चर पसंद आया होगा। पसंद आया वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और अगर आप StudywithNeelam चैनल पर पहली बार आए तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching and take care.